सब्सक्राइब करें Fully4world यूट्यूब चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म। आज के इस वीडियो में हम जो है complete indoor to outdoor Mitsubishi air conditioner की wiring सीखेंगे, जिसमें जो है तीन वायर्स आउटडोर में जा रही हैं और इसकी मेन सप्लाई भी आउटडोर यूनिट में है। काफ़ी सारी आपको चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिलेंगी, काफ़ी सारी टिप्स आपके साथ शेयर करूँगा और A to जेड जो है indoor to outdoor wiring जो है आपके साथ शेयर करूँगा, जिसमें जो है आउटडोर यूनिट में I think magnetic contactor या पावर रिले लगी हुई होगी। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते। आ, कुछ दिन पहले मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई थी जिस पर हमने एक फॉल्ट इसका जो है सोल्व किया था, जिसमें ओवर वोल्टेज पर जो है यहाँ पर स्पार्क हुआ था। अब यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि Mitsubishi Ac में जो है इन्होंने काफ़ी आसान wiring कर रखी है इंडोर यूनिट की। आउटडोर यूनिट की तो थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन इंडोर यूनिट की बहुत ही आसान कर रखी है। यहाँ पर जो है ये तीन वायरें जस्ट हमारे इंडोर से आउटडोर में जा रही हैं, ठीक है। एक्चुअली वो इसमें दो आ रही हैं और एक, एक आउटपुट जा रही है। तो वो कैसे जो है यहाँ पर इसके कनेक्शन हो रहे हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक छोटा PCB ये एक लगा हुआ है जिसमें जो है आपको ऊपर ही इसके कनेक्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से काफ़ी आसान है करने। दो नंबर एन और एल, न्यूट्रल और लाइन, और दो नंबर जो है इसकी रिटर्न वापसी है जो कि आउटडोर यूनिट को कंट्रोल करती है। आउटडोर यूनिट की यहाँ से बारह वोल्ट रिले से आउटपुट निकलेगी, दो नंबर से फेस हमारा आउटडोर में जाएगा और वहाँ पर कनेक्टर, अगर कनेक्टर लगा है या मैग्नेटिक रिले लगी हुई है, दूसरी रिले हमारी पावर रिले लगी है, तो उसको ऑपरेट करेगी। तो उससे फिर आगे जो है हमारा आउटडोर यूनिट वर्क करेगा। अब यहाँ पर जो है वैसे तो हमने जो है इसको सप्लाई देनी होती है, तो ये दो तारें सप्लाई के लिए ही यहाँ पर आ रही हैं। एन एन जो है हमारी PCB में कहीं पर भी आपको एक साइड पर जो है पॉइंट मिल जाता है जिसके ऊपर नेगेटिव लिखा हुआ मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर तो इन्होंने एक PCB ही बना दिया है जिसमें आपको मुश्किल ही नहीं। तो अगर PCB ना बना हुआ हो तो आपको कहीं ना कहीं साइड पर एन नेगेटिव न्यूट्रल या फिर एन लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर कनेक्ट करेंगे नेगेटिव। और जो लाइन है, लाइन को और जो कंट्रोल वायर है दो नंबर, इनको असल में बेसिकली आपने कंट्रोल करना होता है सही तरीके से। लेकिन इसमें आपको वो भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि यहाँ पर आपको जस्ट कनेक्ट कर देना है, same to same indoor to outdoor connection कर देने हैं। लेकिन आपको सर्किट समझाना ज़रूरी है ताकि आपको पता हो, कोई और Ac भी आ जाए उसमें ये PCB ना लगा हुआ हो, आपने यहाँ से खुद ही वायर आगे कनेक्ट करनी हो तो आपको पता तो होना चाहिए। अब ये जो लाइन है इसको हम कैसे ट्रेस करेंगे कि लाइन कहाँ पर लगनी है। बेसिकली ये रिले होती है बारह वोल्ट रिले जो कि आउटपुट निकालती है, आउटडोर को कंट्रोल करती है। आपने नॉर्मली Ac देखे होंगे जिनमें जो है इस तरह की रिले लगी हुई होती है।
जिसमें आपको क्या होता है कि ये रिले जो है इसके ऊपर दो पॉइंट्स मिल जाते हैं। मैं आपको एक सैंपल के तौर पर दिखा देता हूँ। ये मेरे पास एक मौजूद है एक सैंपल के तौर पर एक PCB, जिस पर आप देखेंगे कि ये रिले है और इसके ऊपर ये दो पॉइंट्स भी बने हुए हैं और साथ ही एक फ्यूज़ भी है। तो इन दोनों में से एक पॉइंट तो हमारा लाइन है और एक है दो नंबर वाला, मतलब आउटपुट है और एक इनपुट है। कैसे हम फाइंड करेंगे ये चीज़ समझना है। अब इसमें तो नहीं है, ये भी सिंपल सादे Ac की किट है और ये भी सादा Ac है। ये Mitsubishi का है, ये I think सैब्रो का था, मुझे याद नहीं। तो नो ज़्यादातर इस तरह का PCB आपको मिलता है, इस तरह का नहीं, तो इसलिए मैं आपको ये भी क्लियर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है फ्यूज़ के साथ आपने कंटिन्यू मीटर आपको यूज़ करना आता होगा, तो कंटिन्यूटी मोड पर आपने सेलेक्ट करना है मीटर को, और एक वायर जो है आपने फ्यूज़ पर रखनी है और एक इन दोनों में से किसी भी एक पॉइंट पर रख लेनी है, ठीक है। जिस पर बीप बोलेगी, जिस पॉइंट पर फ्यूज़ के साथ बीप आएगी वो पॉइंट आपका इनपुट होगा, और जिस पर बीप नहीं आएगी वो पॉइंट आपको आउटपुट होगा। इसी तरह अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर तो वो सिस्टम है ही नहीं, यहाँ पर तो इन्होंने ये किट ही दी हुई है, मतलब ये रिले जो है हमारी, अगर हम इसको देखना चाहें भी तो हम इसको यहाँ से ही देखेंगे, मतलब इसके ऊपर पॉइंट तो बने नहीं हुए। अब यहाँ पर जो है इसमें दो नंबर जो है वो ये वाली है, बिल्कुल इस तरफ वाली, यहाँ वाली। अब यहाँ पर जो है ये रिले से आ रहा है, यहाँ पर पीछे रिले बनी हुई है, ये एक डब्बा सा डिज़ाइन रिले का दिया हुआ है, और यहाँ पर ये दो नंबर पॉइंट ये वाला है, ठीक है। और एल जो है हमारा यहाँ पर है और यहाँ से जो है आगे सीधा जा रहा है, यहाँ पर रजिस्टर पर भी, और इसके अलावा बाकी जहाँ जहाँ सप्लाई जानी है लाइन हमारी जा रही है, इससे हमें पता चल जाता है। तो यहाँ से ये हमारे वायर जो है wiring बहुत ही आसान है indoor यूनिट में। Indoor यूनिट की वैसे भी wiring बहुत ईजी होती है, मुश्किल नहीं होती। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो भी तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वैसे मैं माज़रत के साथ आपको कहना चाहूँगा, मैं जो है कमेंट के रिप्लाई तो नहीं कर पाता क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट्स होते हैं और मेरे आइज़ की प्रॉब्लम की वजह से मैं सबके माज़रत इसलिए कर रहा हूँ कि मैं जवाब नहीं दे पाता, लेकिन कोशिश करूँगा कि आपके सबके जवाब दूँ। अब यहाँ पर जो है बाकी इसमें कुछ इतना नहीं बचता, जैक टू जैक wiring इसकी होती है। यहाँ पर ये है इसका जैक फ़ैन का, ये है इसका जैक अलग से इसकी फ़ैन मोटर जो है फीडबैक का, और यहाँ पर एक जैक ये है, ये डिस्प्ले साइड का है, ठीक है। तो ये जैक टू जैक ही लगते हैं, छोटे बड़े जैक होते हैं, एक दूसरे की जगह रिप्लेस नहीं हो सकते। तो ये इसकी कंप्लीट wiring होगी और ये तीन wiring जो है इसकी हमारी सामने आ गई, जो कि ऊपर से कनेक्शन होकर आ गई। इसको हम प्रॉपर जो है wiring करके देखेंगे। अभी हम आउटडोर की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पर फ्रेंड हमने जो है अभी आउटडोर को ओपन कर रखा है। यहाँ पर इसकी मैंने काफ़ी wiring जो है उस तकरीबन ऑलमोस्ट सारी जो है वायरें उतार दी हैं। यहाँ पर जो है आप देखेंगे सबसे पहले स्टार्टिंग में ही इसकी मेन पावर जो है वो यहाँ पर है, और ये जो वो कनेक्शन है जो हमारे indoor से आउटडोर में यहाँ पर कनेक्ट हैं, इसको भी हमने अच्छे से समझना है। और यहाँ पर फ्यूज़ भी लगा दिए गए हैं, एक ये और एक यहाँ पर।
फ्यूज़ अगर ना भी हो, ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो Ac होते हैं उनमें फ्यूज़ बिल्कुल भी नहीं होते, फ्यूज़ की जगह डायरेक्ट ही होता है। लेकिन ये समझना बहुत ही आसान है, फ्यूज़ लगा लो, दो एक वायर अगर जा रही है उसको काट कर आप बीच में फ्यूज़ कनेक्ट कर दो, एक साइड उसके साथ और एक साइड जो काट दी थी ऐसे आप कनेक्ट कर दो या फिर उसको आपस में जोड़ दो। सेफ्टी डिवाइस है, आप ख़ुद भी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। अभी यहाँ पर इसके बाद जो है इसके कैपेसिटर्स आ जाते हैं, एक ये कैपेसिटर और एक यहाँ पर ये पड़ा हुआ है इसका कंप्रेसर का कैपेसिटर, और यहाँ पर है इसकी पावर रिले, जहाँ पर आप देखेंगे चार पॉइंट्स हैं, एक दो तीन चार, और इसकी डायग्राम ऊपर भी इसकी बनी हुई है जिसे समझना बहुत ही आसान है। इस पूरे यूनिट की जो डायग्राम है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, कलर कोडिंग के साथ ही A to Z इसकी wiring जो है यही सेम यही वाली wiring जो है फ्यूज़ A to Z इसी की जो जेन्युइन wiring है वो मिल जाएगी, वो आपके पास होगी, आपको और भी काफ़ी हेल्प होगी। तो चलिए यहाँ पर दो तरह से हम स्टार्ट कर सकते हैं। एक तो इस साइड से हम करंट को अंदर की तरफ मुकम्मल लेकर जाएंगे और एक हम कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कंप्रेसर और फ़ैन की wiring को करते हुए इस तरफ आएंगे। तो हम यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर फ्रेंड सबसे पहले तो हमारी जो wiring है indoor से आएगी वो यहाँ पर कनेक्ट होगी, ठीक है। आ, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इसकी न्यूट्रल और फेज से, ठीक है। ये हमारी indoor वाली wiring जो है वो कनेक्ट हो गई। अब न्यूट्रल फेज जो है हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया, आ, लेकिन हमारा पहले indoor यूनिट चल रहा है, ये कैसे आउटडोर बाद में चलता है, ये कैसे, ये भी समझ लें। यहाँ पर जो है आ, हमने जो है लाइन और न्यूट्रल जैसे ही यहाँ पर हमने दिया, यहाँ पर एन और यहाँ पर ये जो दूसरा है ये लाइन है, ये वाली लाइन के साथ कनेक्ट है। अब लाइन और न्यूट्रल सिर्फ इस वायर का कमाल है, बाकी सारी wiring में, और ये जो दो चीज़ें हैं ये सबको ऑलमोस्ट कह लेंगे डायरेक्ट ही जाएगी। अभी चले देखते हैं, ये हमारी दो नंबर और एन ये वाली wiring जो है ये हम समझ लेते हैं। दो नंबर पर हमारा लाइन है और एन पर हमारी न्यूट्रल है। अभी जो लाइन है, लाइन आप देखेंगे एक जस्ट ऊपर से जंपर डला हुआ है और एल की तरफ है, ठीक है। मतलब यहाँ पर हम 220 वोल्ट सप्लाई देते हैं तो वो लाइन जो है हमारी घूमकर इस तरफ नीचे indoor में चलेगी। लाइन कंप्लीट हो गई, यहाँ पर कोई रुकावट नहीं, इसको हम जंपर डाल देंगे, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर डाला हुआ है। अब यहाँ पर जो न्यूट्रल बची, न्यूट्रल भी तो indoor में जानी है, तो न्यूट्रल बची, न्यूट्रल भी हमने दी हुई है 220 वोल्ट लाइन न्यूट्रल दी, लाइन हमने हमारी चलेगी, न्यूट्रल यहाँ पर आई, न्यूट्रल जो है हमारी इस तरफ भी गई हुई है, वो मैं बाद में आपको इस तरफ से दिखाता हूँ कहाँ पर गई है, और इस तरफ से होकर फ्यूज़ में से होकर यहाँ पर कनेक्ट है, ठीक है। ये देखें फ्यूज़ में से होकर यहाँ पर कनेक्ट है। अभी यहाँ पर क्यों कनेक्ट है, ठीक है, ये हमने देख लेना है। यहाँ पर इसलिए कनेक्ट है कि 220 वोल्ट आए, अब यहाँ से इसके साथ साथ ये एक एक जंपर ये भी है और यहाँ पर भी इस तरफ गया हुआ है, और सिर्फ फेस नहीं गया हुआ क्योंकि फेस हमारा यहाँ से कंट्रोल होकर आएगा अब दो से, ठीक है, आउटपुट indoor relay से। न्यूट्रल हमारा डायरेक्ट अंदर indoor में चला गया, वो ऑन हो गया। अब उसने आउटपुट यहाँ पर जैसे ही भेजनी है तो आउटडोर ऑन होगा, ठीक है, यहाँ से ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पर जो है फेस जो है हमारा, यहाँ पर फेस में इसलिए ये हमारा फ्यूज़ नहीं लगाया, यहाँ पर न्यूट्रल पर लगा दिया और फेस वाला जो है हम वो, वो वाला यूज़ करेंगे जो बिल्कुल साइड पर है। चलिए यहाँ पर अब हमने जो है न्यूट्रल, हमने कंप्रेसर को और इसमें फ़ैन मोटर को और यहाँ पर बचा हमारा ये relay, relay को, ये तीन चीज़ों को हमने न्यूट्रल डायरेक्ट दे देनी है सबसे पहले। तो चलिए वो देते हैं, क्योंकि हम एक साइड से शुरू करेंगे तो हम आसानी से समझ पाएंगे। अब यहाँ पर जो फ़ैन है, ये फ़ैन के तीन पॉइंट हैं जो कि फ़ैन की तरफ से आ रहे हैं। यहाँ पर ये आगे कनेक्टर आ जाता है, तो जिसमें जो है हमें ये रेड पॉइंट है, इसका स्टार्टिंग है, ठीक है, मैंने इसके नोट कर रखे हैं कनेक्शन, और कंप्रेसर के आपके सामने आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप नोट कर सकते हैं। और ये जो है इसमें ब्लू, पीछे से ब्लैक थी, यहाँ से ब्लू, ब्लू, यानी कि इसके कॉमन रनिंग स्टार्टिंग के हम सिर्फ देखेंगे जस्ट। और मैंने वैसे भी एक वीडियो बना रखी है जिसमें आप तीनों वायरों को मीटर की मदद से कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कैसे फाइंड कर सकते हैं। अगर आप, आपने वो नहीं देखी वो भी देख लेंगे और आपको मज़ीद फ़ायदा होगा। तो यहाँ से न्यूट्रल हम इसको दे देंगे, यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर हम इसको कॉमन पर भी दे सकते हैं, बट कंपनी ने जैसे दिया हुआ है मैं आपको वही सेम फॉलो करके बता रहा हूँ। इसकी न्यूट्रल जो है, जो कॉमन है वो कंप्लीट हो गई, न्यूट्रल जो है इसकी डायरेक्टली कॉमन में चली गई। ये भी एक सवाल बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि सर हम कॉमन को जो फ़ैन की या कंप्रेसर की कॉमन वायर होती है, एक रनिंग एक कॉमन, कॉमन जो होती है वहाँ पर न्यूट्रल दें या फेस दें, आप वहाँ पर न्यूट्रल या फेस जो मर्ज़ी दे दें, मतलब कॉमन रनिंग आपके सामने आ गई, यहाँ पर अब आप न्यूट्रल फेस दें या फिर न्यूट्रल फेस को उल्ट करके दे दें तो वो आपका फ़ैन वर्क करेगा, क्योंकि ये Ac वोल्टेज है, डीसी वोल्टेज पर नहीं है। तो यहाँ पर इसकी कॉमन कंप्लीट हो गई। अब इसको फ़ैन को रनिंग चाहिए, मतलब न्यूट्रल इसकी मिल गई, इसको अब फेस चाहिए। अब इसकी जो ये स्टार्टिंग है कैपेसिटर में जस्ट स्टार्टिंग एक ही साइड पर लगती है, ये आपको पता होना चाहिए, और रनिंग पर जो है एक पॉइंट लगता है जिसके साथ दूसरा पॉइंट भी कनेक्ट होता है। अब नीचे जो है जस्ट इसकी हम रनिंग लगा देंगे, वाइट वायर इसकी रनिंग है, ये रनिंग, और यहाँ से जो है ये हम आगे ले आएंगे, ये इसकी रनिंग हो गई। ठीक हो गया फ्रेंड, यहाँ पर इसकी रनिंग हो गई। अब रनिंग से जो है आगे हमारा ये इसमें जंपर लगा हुआ है, रनिंग से जो है आगे ये वाली वायर आ गई। अब ये वाली जो वायर है हमने यहाँ पर कनेक्ट करनी है। यहाँ पर सबसे पहले हमें कनेक्शन अब इसके देख लेने हैं। यहाँ पर इसका कनेक्शन इसके ऊपर ही बने हुए हैं, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जहाँ पर आप देखेंगे एक नंबर पर और ज़ीरो नंबर पर जो है एक रजिस्टर टाइप बना हुआ है, तो मतलब एक नंबर और ज़ीरो नंबर पर हमने न्यूट्रल और फेस देना है। ठीक है, न्यूट्रल डायरेक्ट मिलेगा, फेस हमने देना है कंट्रोल वाला जो कि दो नंबर से आ रहा है। और यहाँ पर जो छः नंबर और चार नंबर है ये हमारा क्रॉसिंग पॉइंट है, इस पर हम किसी भी दोनों में से एक पॉइंट पर हम फेस डायरेक्ट दे देंगे और दूसरी तरफ पर हम जो है कंप्रेसर का फेस लगा देंगे। जैसे ही कम, ये यहाँ पर वोल्टेज आएंगे एक और ज़ीरो पर, तो ये कनेक्ट होकर वोल्टेज फेस जो है वो आगे क्रॉस कर देगा, छः और चार आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। तो एक और ज़ीरो पर हम न्यूट्रल और फेस सबसे पहले अभी देंगे। तो एक और ज़ीरो पर हमने जो है सबसे पहले फेस देना है और न्यूट्रल देनी है। तो न्यूट्रल हम कहाँ से देंगे?
इसको जो है हमने न्यूट्रल फेस जो है हमारा यहाँ से, न्यूट्रल हमारी यहाँ से ही आ जाएगी। ये रही इसकी, ये है इसका दो नंबर फेस जो कि हमने कंट्रोल वाला देना है, ठीक है। दो नंबर से जो कंट्रोल वाली एक ही वायर है जो कि सीधी यहाँ पर आएगी, ठीक है। चलिए मैं इसको लगा देता हूँ। कहाँ पर देना था, छः और चार पर, तो मैं छः और चार नंबर पॉइंट इसका पहले ट्रेस कर लूँगा। छः नंबर और चार नंबर है कहाँ पर, ऊपर एक नंबर है और ज़ीरो नंबर है, मतलब यहाँ पर न्यूट्रल फेस है, ये लिखा हुआ है ज़ीरो और एक, और बस फिर दो बचे तो मतलब दो ही हमारे चार और छः हैं। इनके नीचे लिखा हुआ है जो कि अगर आप पढ़ पाएँ, ठीक है, तो इनके बिल्कुल नीचे हमें ये मिल गया छः नंबर और चार नंबर। तो चलिए छः नंबर और चार नंबर भी कंप्लीट कर लेते हैं। अभी ये जो है हमारा जो फेस कंट्रोल वायर वाला है, ये इन दोनों में से मैं किसी एक साइड पर लगा दूंगा। यहाँ पर क्यों लगाऊंगा ये भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हमारा फेस कंट्रोल वाला जब आएगा, न्यूट्रल डायरेक्ट मिली होगी, तो ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे। और यहाँ पर जो फेस दिया होगा, हम आगे जो है कंप्रेसर का फेस इसके साथ कनेक्ट करेंगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि ये हमारा आगे कंप्रेसर की तरफ और फ़ैन की तरफ जा रहा है, तो वो इसको सप्लाई जब प्रोवाइड करेगा तो हमारा एसी ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है ये एक न्यूट्रल है, न्यूट्रल हम डायरेक्ट यहाँ पर दे देंगे, ठीक है। न्यूट्रल हमने कंप्रेसर और इसको हर चीज़ों को डायरेक्ट दे देनी है, लेकिन कंपनी ने क्या किया हुआ है कि कंप्रेसर को और इसको न्यूट्रल डायरेक्ट दी हुई है और इसको फ़ैन को फेस डायरेक्ट दिया हुआ है। अब फ़ैन की रनिंग कंट्रोल होगी जो कि ये है रनिंग, और जो हमारे कंप्रेसर की है वो कॉमन कंट्रोल होगी, ठीक है। अभी कंप्रेसर के पॉइंट आ जाते हैं। यहाँ पर कंप्रेसर के कनेक्शंस समझना काफ़ी आसान है, यहाँ पर इसके ऊपर से ही या फिर आप फार्मूले से भी देख सकते हैं। चलिए मैं इसकी जो ऊपर टॉप कवर है वो उतार लेता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि ब्लैक और इस तरफ रेड और बिल्कुल उस तरफ जो है वो है हमारी एक ही बची वाइट। अब इस तरह मैं अगर इसको इसके कवर को ऊपर रखता हूँ तो मुझे पता चल जाना चाहिए कि इसमें कनेक्शन कहाँ कहाँ पर है, कौन से। बिल्कुल एग्जैक्ट मैं रखकर अभी इसको उठाऊंगा तो ऐसे ही अपनी तरफ ले आऊँगा। तो यहाँ पर मैं देखूँगा इस तरफ जो है वो कौन सा है रनिंग, इस तरफ है स्टार्टिंग, और वो बिल्कुल कॉर्नर वाली साइड पर common, running starting common. Running हमारी कौन सी हुई, यहाँ पर ये वाली है जो ब्लैक ब्लू इस तरह की कुछ है, और स्टार्टिंग हमारी इस तरफ वाली थी जो कि ये है, जो कि इस तरह मूव होकर ऊपर से वायर रेड वाली जा रही है, और जो वो बिल्कुल लास्ट वाली बची वो है हमारी ये वाइट वायर, मतलब कि वाइट हमारी कॉमन है और रेड हमारी स्टार्टिंग है और ब्लैक वाली जो है वो हमारी रनिंग है, ठीक है। इसे आपको इस तरह आसानी से पता चल जाएंगे इसके कनेक्शन। और अगर आपको ये इसके क्या ना भी हो तो इसके यहाँ पर रबर्स जो है, रबर्स वाली साइड पर आप इसको मूव करके भी देख सकते हैं, वहाँ से भी आपको आइडिया हो जाएगा। अभी हमारी ये वाली रनिंग थी तो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, बिल्कुल यहाँ पर आर लिखा हुआ है तो मतलब यही रनिंग, और इस तरफ वाली स्टार्टिंग थी तो इस तरफ से देखना थोड़ा मुश्किल है, तो हम इसको साफ़ करके यानी कि इस तरह से देख सकते हैं। तो चलिए अब इसके कनेक्शन हम कर लेते हैं, जिसमें जो है हमारे इसके कैपेसिटर के कनेक्शंस हैं। तो यहाँ पर मैंने कैपेसिटर इसका कनेक्ट कर रखा है, जिसमें जो है हमने एक स्टार्टिंग स्टार्टिंग पर लगा दिया एक साइड पर और रनिंग एक साइड पर लगा दिया। अब रनिंग के साथ एक पॉइंट कनेक्ट होगा हमारा और दूसरा जो है हमारा पॉइंट कॉमन के साथ कनेक्ट होगा। अब कंप्रेसर का जो कॉमन है वो डायरेक्टली हमारा कंप्रेसर का कॉमन ये है, डायरेक्टली फेस में यहाँ पर आ गया फ्यूज़ पर। अब यहाँ पर हमें जो है फेस प्रोवाइड करना है इसको कॉमन को। इसको जो है हमने नेगेटिव जो न्यूट्रल है वो प्रोवाइड कर देनी है, ठीक है। तो न्यूट्रल हमने इसको जस्ट प्रोवाइड करनी है, वो हम कहाँ से प्रोवाइड करेंगे, ये रहा मेरे पास एक जैक जो कि मैं कनेक्ट कर लूँगा यहाँ पर नेगेटिव वाले पॉइंट पर, जो कि ये हमारा ब्लू वायर्स वाला एन नेगेटिव पॉइंट है। तो नेगेटिव पॉइंट है। यहाँ पर मुझे पता है कि आपको काफ़ी कन्फ्यूज़न होगी, लेकिन जब तक आप एक बार ख़ुद नहीं कर लेंगे, मैंने डायग्राम डिस्क्रिप्शन में दी है, वो आप उसको रीड नहीं करेंगे, आपको ये अच्छे से नहीं होगा। अभी ये मैं कंपनी वाले आपको कनेक्शन जो है वो बता रहा हूँ। इसी पर मैं एक पार्ट टू पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगा जिसमें आपको ये कनेक्शन आसान करके सिखा दूँगा। ये मैं कंपनी की तरफ से बना रहा हूँ, मतलब जो कंपनी ने रिक्वायर्ड जैसे डिज़ाइन किए थे इसके कनेक्शंस वो हैं, और एक मैं ख़ुद से आपको करके दिखाऊंगा। फिर आप जब दोनों वीडियोस को देख लेंगे तो आप नेक्स्ट टाइम कभी भी इनकेस ऐसा कोई फोल्ड आपके सामने आता है जिस पर आपको wiring करनी पड़ती है मुकम्मल से, या ये चेंज करना पड़ गया कुछ भी, तो आप आसानी से उसको खुद कर पाएंगे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना, ठीक है। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, स्टेप बाय स्टेप मुकम्मल देखना है। यहाँ पर असल में इन्होंने एक चीज़ गड़बड़ की है जो कि मैं खुद समझता हूँ वो नहीं करनी चाहिए थी। इन्होंने को दोनों कंप्रेसर और फ़ैन दोनों की कॉमन को एक साइड पर और रनिंग को एक साइड पर कर देना चाहिए था, जस्ट इसके कनेक्शन बहुत ही आसान हो जाने थे। लेकिन चलिए यहाँ पर खैर अभी इन्होंने क्या किया है, हम कहाँ तक पहुँच गए हैं, ये इसकी रनिंग और रनिंग हमने जो है कनेक्ट कर देनी है इस साइड पर। ये कंप्रेसर को रनिंग डायरेक्ट मिल गई, मतलब कि कॉमन जो है इसको डायरेक्ट मिल गई, जो सॉरी रनिंग जो है रनिंग न्यूट्रल डायरेक्ट मिल गई। अब कंप्रेसर को कॉमन चाहिए और फ़ैन को जो है वो न्यूट्रल चाहिए, ठीक है। अभी ये चीज़ हमने देखनी है। अब यहाँ पर जो है फ़ैन को फ़ैन को कॉमन मिल गई हुई थी, वो न्यूट्रल के थ्रू मिली थी। न्यूट्रल जो है फ़ैन को कॉमन में चला गया था। अब फ़ैन की जो है रनिंग जो है वहाँ पर फेस चाहिए। अब फेस चाहिए फ़ैन की रनिंग को, तो ये फ़ैन की रनिंग है। अब यहाँ पर जो है हम एक फेस इन दोनों में से किसी पर भी देंगे जो कि डायरेक्टली देंगे, ठीक है। डायरेक्टली मीन हम क्या कह रहे हैं, डायरेक्टली मीन ये कि हम यहाँ से कहीं से एक फेस उठाएंगे, ठीक है, यहाँ कहीं से भी, तो वो डायरेक्टली इस तरफ जाएगा, ठीक है जी। एक मैंने और वायर यहाँ पर कनेक्ट कर दी, ये फेस है जो कि यानी कि हमारा फेस यहाँ पर 220 वोल्ट आएगा। यहाँ से फेस हमारा जंपर डल के नीचे भी चला गया, न्यूट्रल नीचे भी चला गया, न्यूट्रल जहाँ जहाँ डायरेक्ट जाना था, जैसे कि न्यूट्रल हमारी यहाँ पर आ गई इसकी रनिंग में, और न्यूट्रल जो है हमारी फ़ैन की कॉमन में भी डायरेक्ट चली गई, ये भी कंप्लीट हो गया। अब एक डायरेक्ट फेस हमें चाहिए था जो कि यहाँ से मैंने जंपर डाला और फेस जो है हमारा डायरेक्टली यहाँ पर आ गया।
यहाँ पर क्यों आया, अब मैं आपको ये चीज़ समझाऊंगा। याद रहे मैं इस पर एक मुकम्मल वीडियो बना चुका हूँ जो कि ये पावर रिले पर है, सिर्फ पावर रिले पर, तो वो भी आप मेरी वीडियो लिस्ट में जाकर सर्च करके देख सकते हैं, तो उससे आपको इसका मुकम्मल क्लियर हो जाएगा कि पावर रिले असल में काम क्या करती है। ये एक तरह की सेफ्टी डिवाइस है बस, जैसे मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर है सेम वही चीज़ है। तो अब यहाँ पर जो है न्यूट्रल फेस जैसे ही आएगा, ये जो फेस है यहाँ पर खड़ा है, जैसे ही न्यू-, न्यूट्रल तो डायरेक्ट आ रही है, फेस हमारा कहाँ पर, कहाँ से आएगा, दो नंबर से, ठीक है। ये है दो नंबर, दो नंबर से हमारा फेस जो है जैसे ही यहाँ पर आएगा, न्यूट्रल फेस मिला, रिले ऑन होगी, तो ये जो पॉइंट है जो डायरेक्ट फेस यहाँ पर है ये आगे क्रॉस होकर इस पर आ जाएगा। जब तक यहाँ पर इंडोर आउटडोर को सप्लाई नहीं देगा ये फेस ऐसे ही स्टैंड रहेगा, यहाँ पर नहीं आएगा। समझ गए होंगे आपके ये रिले की तरह काम बिल्कुल कर रहा है, ये रिले ही है एक्चुअल में। तो यहाँ पर जो है अब हम क्या चीज़ लगाएंगे, क्रॉसिंग आगे जो हमें फेस चाहिए ये हम फेस पॉइंट जो है यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। ये फेस का पॉइंट एक हमने यहाँ पर लगा दिया। अभी यहाँ पर क्यों लगाया और यहाँ से आगे जाएगा क्या, जैसे ही यहाँ पर न्यूट्रल फेस आया, फेस ये वाला क्रॉस होकर आगे आ गया, यहाँ से फेस कंपेयर जो फ़ैन है उसकी रनिंग को जाना था, क्योंकि उसकी कॉमन को न्यूट्रल डायरेक्ट चली गई हुई थी और अब उसकी रनिंग को फेस चाहिए था। तो रनिंग ये है इसका कैपेसिटर, रनिंग पर ये वाला फेस हमने डायरेक्ट जो उठाया वो यहाँ पर आया, यहाँ से जो है इसको रनिंग को मिल गया फेस, और ये इसी के साथ ये जंपर डला हुआ है, ये फेस हमारा डायरेक्टली आ जाएगा यहाँ पर फ्यूज़ पर। फ्यूज़ अगर नहीं लगा तो डायरेक्ट इसके कंप्रेसर के कॉमन पर चला जाएगा, तो फ्यूज़ से कंप्रेसर की कॉमन वायर में चला गया, ठीक है। अब कंप्रेसर को फेस मिल गया, रनिंग कंप्रेसर को यहाँ से डायरेक्ट मिली हुई थी, ठीक है, न्यूट्रल से ये हमने डायरेक्ट दी हुई थी, स्टार्टिंग अपनी जगह पर लगी हुई थी। ये इसके ओवरऑल कनेक्शंस हो गए। काफ़ी मुश्किल से आपको लगे होंगे, लेकिन मैंने कोशिश की काफ़ी आसान करके समझाने में। I hope आपको समझ आ भी गए होंगे। तो चलिए अब मैं इसको प्रैक्टिकली ऑन करके इसी को दिखा देता हूँ आपको। इंडोर यूनिट को मैं कहीं पर एडजस्ट करके उसकी तीनों वायर्स यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ, same to same L L N N पर, एल एल पर, और जो एक हमारी बचती है दो नंबर जो वापसी रिटर्न है, ठीक है, कंट्रोल वायर जिसे हम बोलते हैं, वो यहाँ पर लगा दूंगा। और फिर हम यहाँ पर सप्लाई देकर इसको चेक भी करेंगे। अच्छी बात है कि यहाँ पर इसमें गैस भी नहीं है और एल एन की भी ओपन है, ताकि मैं आपको भी टेस्ट भी करवा सकता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको सप्लाई दे दी है और यहाँ पर रिपीट कर लेते हैं ये वाले कनेक्शंस, जहाँ पर इंडोर के कनेक्शंस आ रहे हैं ऊपर से। ओके, यह मैंने जो है दो नंबर ऊपर से इसके जो नंबरिंग थी वो मिट गई है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि दो नंबर वाली हमने दो नंबर पर लगाई, जो कंट्रोल वायर थी यहाँ से ये कंट्रोल वायर हमने यूज़ की है, और एल एन हमारी ये सप्लाई वायर इसमें मैंने कनेक्ट की है एल और एन, और ये दो जो है रिवर्स यहाँ से इंडोर में एल एन पर ऊपर लगी हुई है, जो कि हमने स्टार्टिंग में देखी।
तो वहाँ पर जाकर ऑन होगा। अब यहाँ पर ये एक टिप आपको दे दूँ कि इन केस कभी आपका आउटडोर थर्ड फ्लोर सेकंड जहाँ पर भी यानी कि काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस पर है इंडोर से, तो आप चाहते हैं कि वहाँ पर मेन सप्लाई मौजूद नहीं है। जैसे कि अभी यहाँ पर तो मेन सप्लाई अलग से मौजूद थी क्योंकि हम तो यहाँ पर टेस्ट कर रहे हैं, तो हमने यहाँ से दे दी। अक्सर औकात कुछ सिचुएशन में आसपास आउटडोर के वहाँ पर नहीं होती, इंडोर के आसपास दी गई होती है। तो जस्ट आप क्या करेंगे, यहाँ पर ये दोनों वायर उतार देंगे, मतलब आउटडोर में यहाँ पर आप कोई वायर कनेक्ट नहीं करेंगे, ये सेम टू सेम ऐसे ही आपकी रहेंगी। जस्ट आपने करना क्या है, उस दौरान इंडोर के आसपास कहीं पर भी अगर सप्लाई मौजूद है तो जस्ट आपने दो नंबर वायर को नहीं छेड़ना, सिर्फ आपने अपनी न्यूट्रल और फेस वायर लेनी है, एन और एल, मतलब न्यूट्रल और फेस इन दोनों पर लगा देनी है। ऑपोजिट भी लग जाए कोई इशू नहीं, एन एल पर आपने नेगेटिव और यहाँ पर लाइन आपने कनेक्ट कर देनी है, न्यूट्रल और लाइन कनेक्ट कर देनी है और जस्ट सप्लाई ऑन करनी है तो आपका सेम वैसे ही वर्क करेगा जैसे कि इस तरह से यहाँ आउटडोर से सप्लाई ऑन देने से जो है जैसे वर्क करता है। तो चलिए मैं इसकी सप्लाई को ऑन करके रिमोट से इसको ऑन कर लेता हूँ। चलिए इसका कंप्रेसर भी टेस्ट हो जाएगा, आउटडोर इंडोर मुकम्मल wiring भी टेस्ट हो जाएगी। ओके, यहाँ पर देखिए अभी इसका जो है इंडोर यूनिट ऑन हो चुका है और जैसे ही अभी आउटडोर यूनिट ऑन होगा तो आपको मैं यहाँ पर दिखाऊंगा, आपको साउंड से ही पता चल जाएगा कि आउटडोर इसका वर्क कर रहा है। टेम्परेचर हम 16 कर लेंगे, इसका डिस्प्ले डिजिट्स वाला नहीं है, नहीं तो यहाँ पर शो भी होना था 16 टेम्परेचर, तो 16 कर लेंगे ताकि आउटडोर यूनिट जो है वो जल्द से जल्द ऑन हो सके। ओके फ्रेंड, तो आपने देखा कि इसका आउटडोर कम्प्लीटली ऑन हो गया और मैंने अभी आपके सामने इसको टर्न ऑफ कर दिया, जिससे इंडोर आउटडोर मुकम्मल ऑफ हो गया। तो मतलब कि हमारा Ac जो है प्रॉपरली जैसे इसको वर्क करना चाहिए काम कर रहा है, मतलब कि इंडोर से डिले टाइम के हिसाब से इसको ऑन कर रहा है। टेम्परेचर जैसे ही कंप्लीट होगा ऑफ भी करेगा। A to Z इसकी wiring कंप्लीट है। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी मुकम्मल wiring का, आउटडोर की wiring का लिंक भी मिल जाएगा, जिसमें आपको कलर कोड के साथ मैंने रेडी कर रखी है डायग्राम, वो आपको मिल जाएगी। तो उसको डाउनलोड कर लें, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और आप डायग्राम को देखकर भी wiring को रिपीट कर सकते हैं। इस पर मैं एक और जल्द ही वीडियो बना दूंगा जिसमें जो है हम इसकी आउटडोर की wiring को अपने तरीके से करेंगे। वैसे कंपनी का तरीका भी सबसे अच्छा होता है, लेकिन कंपनी ने काफ़ी थोड़ा घुमा कर मतलब wiring की है, तो मुझे खुद ऐसा फील हुआ कि ये समझाने में, यानी कि जो न्यू टेक्नीशियंस है उसको समझने में काफ़ी प्रॉब्लम इससे होगी। तो मैं दूसरी वीडियो भी जब बना दूंगा तो आप में से जिन्होंने ये वाली वीडियो भी देखी होगी कंप्लीट और वो दूसरी भी वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप इस तरह की wiring को आसानी के साथ, मतलब हर चीज़ उतरी भी होगी तो आप ख़ुद भी कर सकेंगे, क्योंकि आपको बेसिक इसका सर्किट फ्लो समझ आ जाएगा कि करंट ने कहाँ से कहाँ से कैसे होकर आना है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं है तो Fully4world यूट्यूब चैनल को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे भी आपको ऐसी ही वीडियो जो है HVAC RAC से रिलेटेड मिलती रहे और आप ऐसे ही देखकर कुछ ना कुछ जो है इस चैनल से सीखते रहें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।